हेलो फ्रेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थिप्स ग्यानिन हिंदी में आपका स्वागत है दोस्तों एक आम समस्या है अंचाहे बाल हाथों पर पैर उपर और कभी कभी चहरे पर कुछ अंचाहे बाल आ जाते हैं जिनको हटाने के लिए बाजार में ना जाने कितनी क्रीम्स और दूसरे प्रोडक्ट्स मौजूद होते हैं लेकिन दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि उन प्रोडक्ट्स में बहुत से हानिकारत केमिकल्स मौजूद होते हैं जो हमारी तोचा को भी नुकसान पहुचा सकते हैं आज की वीडियो में हम आपको घर पर ही आसान से तरीकों से अंचाहे बालों को हटाना बताएंगे और दोस्तों इनके उपयोग से आपके तोचा में निखार भी आ जाएगा लेकिन सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल हेल्थ टिप्स यानि हिंडी सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिएगर रैड बटन पर क्लिक करके अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो पहले उपाय के लिए आपको चाहिए जला हुआ कोईला और आलू का रस दोस्तो इस उपाय के लिए आप कोईले को पीस कर उसका चूरन बना ले फिर इसमें एक चमच आलू का रस मिलाईए आप इसमें आलू की जगा टमाटर का रस भी डाल सकते हैं लेकिन आलू का रस जादा एफेक्टिव है अब इस पेस्ट को अपने हातों पर या जहां से भी आपको हैर रिमूव करने हो वहां पर लगा लीजे और लगबग 2-3 मिनट तक के लिए लगा रहने दीजे जब यह पेस्ट सूख जाए तो इसको किसी कपड़े से रगड़कर स इससे आपके अंचाहे बाल साफ हो जाएंगे और आपकी स्किन भी साफ हो जाएगी और निखर भी जाएगी आपको जानकर हैरानी होगी कि कोईला स्किन को कोरा बनाने में बहुत ही कारगर होता है दोस्तों इस नुस्खे में ऐसी कोई भी चीज नहीं है जिससे कि आपको क कोई नुकसान हो आसान सा तरीका है और आप इसका इस्तमाल करके अंचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं इसके अलावा एक और आसान सा तरीका हम आपको बताते हैं आप एक चमच पेशन में एक चमच हल्दे डालिए और फिर थोड़ा सा दूट डालकर इसका पेस्ट बन गया है उसको आप बालो वाली जगह पर लगा लीजिए जब यह सूख जाए तो इसको रगड कर उतार दीजिए अगर आप नेमित रूप से आसा करते हैं तो ना सिर्फ आपके अंचाहे बाल खतम हो जाएंगे बल्कि आपके तोचा की रंगत भी निखा जाएगी बेशन गोरा और चमकदार भी बना सकते हैं तो फ्रेंड्स आज हमने अंचाहे बालों को हटाने के साथ साथ तोचा को गोरा बनाने के उपाए भी जाने हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी जरू शेयर कीज ऐसी और जानकार्यां पाने के लिए हमारा चैनल हेल्थ टिप्स यानिन हिंदी सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू